पूरा वीडियो आगरी तक जरूर देखेगा बहुत ही जबरदस वीडियो होने वाला है इसका पूरा ही रिस्टोरेशन होने जा रहा है एकस्टीरियर से लेके इंटीर तक एक बार आप पूरा लुक देख सकते हैं किस कंडीशन में गाड़ी हमारे पास आई है तो एक बार नजारा आप देखिए किस कंडीशन में आई है और एक बार फाइनल आउटकम हम आपको बहुत जल्दी दिखाएंगे इसी वीडियो में तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा एकस्टियर पूरा एम लेजेंडर आगे से पीछे तक पूरा लेजेंडर लुक देने जा रहे है और इंटियर भी कस्टमाइज करने जा रहे है एकॉर्डिंग टू दा कस्टमर तो यह आप देख सकते हैं अंदर से बाहर से इस पूरी गाड़ी का नजारा किस कंडिशन में है और जो मैटिंग और सेट कowर आप देख सकते हैं देखके समझ में होग ऑगा तैन और ब्लैक फिनिश में जाने वाला है पूरा ही तैन और ब्लैक फिनिश में जाएगा सेट कowर निकल चुगा है पूरा और यह जल्दी Hersot होगा उसके बाद अगर इधर दाते हैं तो यह आप पूरी देखिए लेजंडर की किट पड़ी हुई है ग्रेल हो गई और यह लाइट हो गई हेड्लैंप हो गई टेल्लैंप हो गई सारी चीजे पड़ी हुई है सारी फेट होंगी अभी और फाइनल लुक हम बहुत जल्दी आपके सामने लेके आएंगे यह पीछे से भी एक बार देख सकते हैं गाड़ी का लुक कि किस लुक में हमारे पास आई है तो बने रही है जल्दी आते हैं पूरा लुक लेके आपके सामने पूरानी वाली स्टॉक है वो यहां पर पड़ी हुई है तो लुक देख सकते हैं आप कितना ही फाइन आया है और पूरी तरीके समने से लेजंडर बना दी है इसकी जो एसेसरी उत्री है जो पुरानी वाली स्टॉक है वो यहां पर पड़ी हुई है आप देख सकते हैं बंपर हो गया आप देख सकते हैं कितना प्यार आ रहा है अच्छा एक खास बात और है जो हमने इसकी किट चेंज की थी तो उसमें जो इसके किट के साथ फॉगलंप आई थी और इसमें रोशनी बहुत ही कम थी तो हमने किट अपड़ेट तो कर दी लेकिन फिर कस्टमर की एक्स्ट्रा डिमांड पे उसे फॉगलंप में भी और तगरी रोशनी चाहिए थी तो लुमेक्स से हमने यह लुमेक्स का प्रोजेक्टर आप देख सकते हैं दो इंच का है और 200 पे काफी हाई पावर है तो वह अब्रेट की है हाली पागलेम तो पागलेम का इब विजन आप देख सकते हैं कितना बड़ी आ रहा है और हाई लो यह दोनों पर ही काम करता है तो बहुत जबदस इसका बीजन आ गया है कोशिश करूँगा कि अगर रात को एक बार अगर रात को बीजन मैं दिखा पाऊ ते इंबर जबूर कोशिश करूँगा लेकिन फिलाल देखें हमने क्या-क्या मौट कीया है इसका पुरा प्रीशिया चेंज हुआ है फ्रंट बं अगर बैक प्रोफाइल अगर प्रोफाइल अगर बात करते हैं तो मिरर पर लिए प्रोफाइल पर ग्लॉसी फिरीश हो चुका है और इसमें एसमसी भी लगाया है एसमसी बोले तो साइड मिर ख्लोजर ज़रा दीजेगा चावी दीजेगा यह देखें लॉक हमने किया तो फोल्ड हो गया अन्लॉक पर अन्फोल्ड हो गया तो यह चोटी सी चीज है लेकिन बहुत ही जरूरी चीज है अगर आप 50 लग की गाड़ी है और रिमोट से अगर लॉक और अन्लॉक नहीं हो रहा है तो काफी दिक्कत आ जाती है कभी कभी आदमी भूल जाता है तो अंदर फिर से जाना पड़ता पूर लॉक करना पड़ता है यह लगा दी है और यह सारी गाड़ी का हमारे पास अबलेबल है और सारा काम कफलर की कफलर होता है तो एक चीज़ होगी आपकी आई एक बैक पॉपाइल आपको दिखाने कि पोशिच क और प्रिलर हो गया तो यह सारे हमने बैक प्रोफाइल में किया एक फॉर्ट्यूनर वैजिंग आप यहां पे देख सकते हैं एक यूव फिनिश लगा और एक गाड लगा है एक हमने इसमें प्यानो फिनिश किया है कस्टमर को फिनिश ही अच्छा नहीं लग रहा था तो प इंडिकेटर में तीनों ही वर्थ कर रहा पिलर हो गया फैपिंडिकेटर हो गया और यह रिफलेक्टर हो गया तो बैक प्रोफाइल में एक हमने प्यानो फिनिश किया फॉर्ट्यूनर बैजिंग को तेल्लम चेंज हुई है पिदर हमने लगाया है रिफ्लेक्टर लगाया और एक गाड लगाया है वेलकम ब्रैंड का एक हो गया आपकी यह बैजिक जो की स्क्रेचेस से बचाती है फॉर्ट्यूनर की इसकी भी क्वाल्टी आप देख सकते कितनी प्यारी है और एक यह हो गया अब इतने पर ही हम नहीं रुखे हैं आये अंदर आपको दिखाते ही क और एक हो गया है और प्राइच आप देख सकते हैं इतनी प्यारी आरी यहां पर फोकस करिए अगर अगर थिलाई पर इस तिचेस आप देख सकते हैं कितने प्यारे आयों फिनिशिंग देखिए यह पूरी टैन की लेदर फिनिष साथ में एक एमियाट लगी यह सैट आफ यह पूरा हमने यह देखिए आप डैसबोड पे हो गया और टेप के कंसोल पे हो गया तो यह डैसबोड की फिनिशिंग आप देख सकते हैं कितनी प्यारी आ रही है स्टिच पे गौर करिए एक दम हो यह में स्टाइल में हमने करने कोशिश की है प्लस अम्बेन लाइट का लूग देखिए एक आ रहा है इसे आप अपने इसाप से कलर चेंज कर सकते हैं मैटिंग भी हमने पूरी टैन और ब्लैक की थीम पे दी है जुख सकते हैं मैटिंग ीट नाइईमटि मैटिंग है करें पिटिंग देख सकते हैं कितनी ही बैजिंग नारी एए साथमें है यह जटे कुल का आप प्रप्लाइन पी प्यारी है का यह ते लिखिए अग यह पूरी फिनिशिंग पास से दिखिए उसके बाद हम seat cover पर आते हैं तो seat cover भी देखे कितना प्यारा है तो seat cover देख सकते हैं कितनी प्यारी finishing आ रही है आप देख सकते हैं कहीं कोई wrinkle नहीं बंद कर दूलाई कहीं कोई wrinkle नहीं है देखिए आप आ रहा है अभी रुख जो अभी हो जाएगा और लेते हैं लेते हैं लेते हैं ओन कर दो light अभी armrest पे आप देख सकते हैं कितनी प्यारी fitting आ रही है साथ में driver sight की आप देखिए पूरा ही time black theme पे दिया गया है मैटिंग भी देख सकते हैं 10 black में पूरा finish किया गया है hand brake के lever पे भी पूरा cover 10 के साथ gear नॉमा मैंने पहले भी आपको दिखा यह फिर से एक बर दिखा देता हूँ देख सकते हैं sensor पे है driver sight के gate की finishing देखिए कितनी प्यारी आ रही है wrapping के साथ और ambient light भी कितना खुबसूरत बना रही है नजारा साथ में यहां भी प्यानो फिनिश हमने किया है पीछे का दिखाते हैं आपको फ्रॉबसा सीट आगे करिए वाली यह देखिए आप पीछे की भी फिटिंग देख सकते हैं आप प्रॉपर जूम में देखिए कितना ही बेहतरीन आया है और यह पीछे की मैटिंग का एक बना जारा दिखाते हैं आपको यह देख सकते हैं आप टैन ब्लैक में हैं फिटिंग देखिए कितनी प्यारी है तो पूरा इंटिरियर थीम को हमने टैन ब्लैक किया है बैक डूर पर भी फिटिंग देखिए रैपिंग की एकदम OEM फिटमेंट है आमरेस की फिटिंग भी एकदम OEM है यह देखिए दरवाजे पर यह थर्ड रो का भी नजारा आप देख सकते हैं इकदम प्रॉपर फिटिंग आई है मैटिंग देखिए टैन ब्लैक में नाइंडी मैटिंग अमने डाली है आप उपर कर दो तो यह इंटीरियर का एक नजारा था थोड़ी से सीट पीछे करिए फिर से थोड़ा थोड़ा पीछे करिए थोड़ा था करो हाँ तो यह इंटीरियर का नजारा एक बड़ देखिए आप फिर से यह थोड़ा इंटीर पीछे कर दोड़ा था देखिए यह दोड़ा थोड़ा रहिंटीरियर यह इंट विट्र अधरम्णट्ट धिर से शेडो लाइट देखिए यहां पर थोड़ा सा अंधेरा कम है उपर से जिखाई है यह देखिए प्रॉपर टोईटा की बैजिंग कितनी प्यारी आरी एस में यह गेड बंद करने पर बंद हो जाएगी और आउन करने पर आ जाएगी तो यह काम हमने किया था पॉर्ट्टून मिलते आपसे नेक वीडियो में सब तक के लिए टेक क्यार बारा है वा नाइक देज्टूनुटूनुटूनुटूनुटू झाल